ओम नमो भगवते वासुदे वाय ओम नमो भगवते वासुदे वाय ओम नमो भगवते वासुदे वाय ओम 636 में सभी भक्तों का स्वागत है हम सभी यहाँ पर श्रीमत भागवता महापुरान को अंतराज्री कृष्ट भावनामे संके संस्थापक आचारे कृष्ट कृपा मुर्ति श्री श्रीमत अभे चरनार्विन दिवक्ति वेदानत स्वामी श्रीला प्रभुपाद की पुस्तक विशेवस्तों की संक्षित पुन्राविती के स्क्रम में यदि हम सभी स्मरन करें तो पिछले सत्र में हमने स्कद बारा अध्यायती भूमी गीश्रमन किया था जहां देवी भूमी कल्यूक के राजाओं की पूरुवर्ति युगों के राजाओं से तुलना करते हुए कल्यूक के जीवों को भगवान की विभूती स्वरुप प्राप्त प्रशाशनी कदिकारी राजा के पदपर स्वयम को अधिश्टित होने के करने के पश्चाद भी धर्म के जो चार स्थम्भ हैं उनका पालन करने की रुची ना देखते हुए देवी भूमी ने बताया कि ये मनुश्य जीवन का कितना बड़ा अपव्याई है परिक्षित महराज द्वारा साथ ही ये पूछे जाने पर कि अलग-अलग युगों में किस प्रकार से कौन से विधी से कौन से गुणों से सज्जित मुनुष्य रहते हैं और भगवान को हरि नाम कल्यूग का जो युगधर्म बताया गया है वो मात्र कोरी कलपना कालपनिकता नहीं है वैदिक वांगवे का परम सत्य है और उसकी प्रासंगित्ता क्यों है क्योंकि कल्यूग में सत्य शमा दया तप ये जो धर्म के चार स्थम हैं ये एक एक चौथाई शेश रह इसलिए गड़ना के क्रम में क्या ज़ता है कि सत्य यूग के तुलना में कल्यूग में धर्म के तीन स्थम्भ जा चुके होते हैं एक एक चौथाई बचे हैं अत्यंत अल्ब बचे हैं तो ये सब व्यभारिक बिंदू हम सभी ने श्रवन किया जहां पर शुक्देगो स्वामी से ये सब कुछ सुनने के पश्चात महराज परिक्षित अत्यंत व्यग्र हो गए और उन्हें पूचा किया कल्यूग में कोई गुर्मी शेश है और उसमें हमने चर्चा गी थी कि किस प्रकार ये कल्यूग भक्तों के लिए परमलाबदाया के जो पस्या तिर्थ यात्रा भ्रहण अने को प्रकार के अन्य सन्मार्ग ग्रहन करने पर अन्य यूगों में प्राप्त होता है कल्यूग में वो क्रिष्ण नाम का किर्थन करने से भौतिक संगती के समस्त विकारों से उध्धार हो जाने की प्रक्रिया को प्राप्त कर लेता है प्राप्ति किया जा सकता है आज के सत्र में हम सभी इसकंद बार अध्याय चार आरम करने जा रहे हैं जहां प्रले की चार कोटियों के बारे में प्रकार के बारे में बतलाए गया है मंगलाचरन के पश्चात एक-एक श्लोक का वार्चन और अनुवाद श्रमण और पठन करते वे हम सभी इस सत्र में आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे आरम करते हैं मंगलाचरन से नारायनं नमस्कृत्य नरंचेव नरोतमं देविं सरस्वतिं व्यासं ततो जयं उधीरये श्रण्वतां स्वकता क्रिष्ण पुन्या श्रवन कीर्तनं यद्यंतस्थोय भद्राणी विदूनोती सुयत्स्यतां नष्टि प्रायेश्व भद्रेशु नित्यं भागवत सेवयाँ भगवत्य उत्तम अश्लोके भक्तिर भवती नष्टिकी ओमग्यांते मिरांधस्य ज्ञानांजन शलाकयाँ चक्षून मेलितम्येना तस्मै श्री गुरु वेनमा मूकं करोतिवाचालं पंगुम् लंगयतिगिरिं यत्कृपातमहं वंदे परिमानन्दे मादवं वांचा कल्पतरुप्यस्च कृपा सिंदु प्रेवच वतितानाम पावनेब्यो वैष्णवेब्यो नमो नमा जै श्री कृष्ण चैतन्या प्रभो नित्यानन्द श्री अध्वेत गराधर श्री वासाधी गौर भक्तिरिंद Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 पुर्ण स्वी भक्तों को साधर्व प्रणाम 766636 में हम सभी आजारम करने जा रहे हैं इस कंद बारः अध्याएचार जहां प्रले के चार कोटियों प्रकारों के बारे में बतलाया गया है और कैसे बहुतिक जीवन चक्र की इस यात्रा से स्वयम को बचाया रखने के लिए जीव का अंतिम आश्रे, परम आश्रे, भगवद नाम, भगवान की कृपा, भगवान के श्री चरणे. द्वारम करते हैं श्री शुक वाच, सालते परम अडुवाधी, द्वीपरारधाव धीम्रिप, गतितो युगमानम्च, शुक्देगो स्वामी ने का, हे राजा मैं पहले ही तुमें एक परमाडू की गती से मापे जाने वाले सबसे छोटे अंश से लेकर ब्रह्मा की कुलाय तक काल की माप बतला चुका हूँ, मैंने ब्रह्मान के इतिहास के विभिन्न युगों की माप भी बतला दिये, अब ब्रह्मा के दिन तथा प्रलै की प्रक्रिया के बारे में सुनो, तो हमने इसकंद पांच में काल के मापक इकाईयों के बारे में श्रौन किया था, वहाँ पर्माणू की गती से ब्रह्मा के जीवन काल तक की अवधी को आपने जाना था यहां उसकी संक्षिप पुन्राय उर्ति करते वे आगे बढ़ते हैं शुक्देगो स्वामी कहते हैं चार युगों के एक हजार चक्रों से ब्रह्मा का एक दिन बनता है जो कल्ब कहलाता है हे राजा इस अवधी में 14 मनू आते जाते हैं तो सतियुक त्रेता द्वापर कल युग चार युग से एक दिव्य युग बना ऐसे दिव्य युगों की हजार क्रम परिधी से ब्रह्मा का एक दिन बन रहा है और इस एक दिन में दिन की बात हो रही है कि वहले भी रात की बात नहीं हो रही है एक दिन में कहा जा रहा है 14 मनों आते जाते हैं कहते हैं इश्लोक संख्या तीन में तो एक दिन ब्रह्मा का क्या है हम तीस कल्प मास की बात करते हैं एक महिना संख्या वही है संख्या को नापने की जैसे जब हम किसी नक्षे को देखते हैं भारत के नक्षे की बात करें तो हम उसे एक बड़े चार्ट में देख सकते हैं और और वहाँ पर जो मापक इकाई है, वो कह दी जाती है, एक किलोमीटर इतने के बराबर है, या पाँच किलोमीटर इतने सेंटीमीटर के बराबर है, वो इकाई वहाँ पर परिवर्ति जाती है, वैसे ब्रह्मा का एक दिन, मनुश्य का एक दिन, इकाई के रूप में एक है, प उसमें कहा जा रहा है चार युगों से एक दिव्य युग बन रहा है और ऐसे एक हजार दिव्य युगों से ब्रह्मा के एक दिन की अवदी है हमारे कैसे 24 गंटे में ब्रह्मा के लिए वो निमिश मात्र से भी कम है और उसके पश्चा ब्रह्मा जी की रात के बारे में बतला ब्रह्मा के एक दिन के बाद उनकी रात के समय जो उतनी ही अवधी की होती है प्रले होता है। ब्रह्मा के सोते समय वे समुचे ब्रह्मान्द को अपने में लीन कर लेते। तो ये प्रती 12 घंटे जिसे हम अपने दिन के अनुसार कह सकते हैं उसके पश्चात का वो समय है नैमितिक चार प्रकार की प्रले में ये जो पहली प्रले नैमितिक कही जा रही है इसका अर्थ है अगर यदि हम संस्कृत अनुवाद में देखें यहाँ पर तो लिखा है यद इस प्रकार का समयकाल है जब तीनों लोग नश्ट हो जा रहे हैं और उनका संघार हो जा रहा है इस ब्रम्भान्ड के इन लोकों के संघार के पेश्चात age उले कर रहे हैं श्लोक संख्या 5 में तो पहली प्रलेको में स्मुरण कर रहे हैं ऑंपर नैमितिक दुई पर आरद प्रवती क्रांते ब्राम्वन परमिष्टिन तदा प्रकृति हसब्त कल्पन्ते प्रलयायवे जब सर्वोच जीव भगवान ब्रह्मा के जीवन काल के दो परार्द पूरे हो जाते हैं तो श्रिष्टी के साथ मूल भूत तत्व विनष्ट हो जा रहे हैं परार्द का अर्थ श्रिष्टी के साथो मूल भूत तत्व नश्ट होने जा रहे हैं क्या कह रहे हैं एश प्राकृतिको राजन प्रलयो यत्रलियते अंड़ खोशस्तु संगातो विघाट उपसादिते हे राजा भौतिक तत्वों के प्रलय के बाद श्रिष्टी के तत्वों के मिश्रण से बने ब्रम्हांड को विनाश का सामना करना होता हैं तो यहाँ पर अंतर है यहाँ पर कहा जा रहे हैं जब ये प्रले, अभी वास्ताओं में आगे भी इस प्रले के बारे में विस्तार से बतलाये जाएगा, तो नश्वर जगत से भगवान का क्योंकि प्रयाण हुआ है, हम इसमरन करें तो, भगवान ने लीला तिरोधान किये, अभी इसकंद 11 के अंतिम ध्याय में हमने श्रमन किया, तो शुकदेव गोस्वामी परिक्षित महाराज की मादिम से ये सपश्ट कर रहे हैं कि वास्ताओं में भगवान का प्रयाण, ये कोई साधारन घटना नहीं थी, पर उस शन पर ये भी इसमरन रखना आवश्यक है, कि ये एक भगवान की योचना के अनुसार नियमित घट एक नगर्ने घटना के समान है, क्योंकि परिक्षित महाराज अब अपने जीवन काल की समापती के अंतिम छोर पर, अंतिम कुछ समय काल के लिए, दिनों के लिए कह सकते हैं, भी नहीं, घंटों के लिए बचे हैं, तो इश्वर की उत्पत्ती के विशे की गंभीर प्रासं एक व्याख्याओं के पश्चात, आदर्श गुरू के रूप में शुक्देगो स्वामी अपने शिश्य को मृत्यू के लिए तैयार कर रहे हैं, कह रहे हैं, शलोक संख्या साथ में वर्जन्यशत वर्शानी, भूम और आजन्न वर्शती, तदा निरन्य यन्योन्यम, भक्षे माना शुधार्तिता, शयम याश्यन तीसन के, काले नोप दृता प्रजा हे राजा, जो जो प्रले निकटाएगा तियो तो प्रत्वी पर एक सो वर्शो तक वर्शा नहीं होगी, सूखे से दुर्भिक्ष पढ़ जाएगा और भूकी मरने वाली जन्ता एक दूसरे को सचमुच खा जाएगी, प्रत्वी के निवासी काल की शक्ती से मोगरस्त होकर दीरे दीरे नश्ट हो जाएगे, सामुद्रम दैहि किम्भॉमम रसम सामवर्त को रवी, रश्मी भी पिबते घोरे सर्वम नैववि मुंचती, सूरे अपने संघारक रूप में अपनी घोर किर्णों के द्वारा समुद्र का, शरीरों का तथा प्रत्वी का सारा पानी पी इसके बाद प्रले की विशाल अगनी भगवान संकर्शन के मुख से धदक उठेगी, वायू के प्रबल वेग से समवर्तक ले जाई गही है, अगने निर्जी विराट खोल को जुलसा कर सारे ब्रह्मान्ड में जल उठेगी उपर से दहकते सूरे के तथा नीचे से भगवान संकर्शन की अगनी से इस तरह सभी दिशाओं से जलता हुआ ब्रह्मान्ड गोबर के दहकते पिंड की तरह चमकने लगेगा महान तथा भीषण विनाशकारी वायू एक सौ वर्षों से भी अधिक काल तक भहेगी और धूल से आक्षादित आकाश भूरा हो जाएगा हे राजा उसके बाद नाना रंग के बादलों के समू बिजली के साथ खोर गरजना करते हुए एकत्र होंगे और एक सौ वर्षों तक मुसलाधार वर्षा करते रहेगे इसमरन करने की बात है कि इस परम ग्यान के बिलकुल बाहरी सते के शोर पर वरतमान विज्यान इस जगत का आदोनेक विज्यान परिक्षन करने का प्रयास करता है जहां कहते हैं पृत्वी hundred thousand वर्षों तक बहुत तदिक थंडी हो जाएगी और ये थंडे और गर्म होने का क्रम चलता रहेगा और बीच में कुछ-कुछ समय ऐसा होगा जो मनुश्यों के जीवन के रहने के लिए अनुकूल होता है प्राणियों के रहने के लिए यहां इस सर्फिस इस उपरी सतर के ज्ञान को इसकी पूरी कंभीरता के साथ प्रामाडिक तत्यों के साथ प्रस्तुत किया गया है ब्रह्मा जी के दिन के समापती पर रात्रिकाल की प्रले नैमित्तिक पले है संपूर्ण भौतिक स्रिष्टी विलीन हो रही है मूलभूत साथ तत्वों के साथ नहीं वो दूसरे प्रकार में यहां प विनाश की लीला है, ये कितनी कंभीर होती है उस समय ब्रह्मान की खोल जल से भर जाएगी और एक विराट सागर का निर्मान करेगी जब सारा ब्रह्मान जल मगनो जाता है तो यह जल प्रतवी के अध्वितिय सुगंधी गुण को हर लेगा और प्रतवी अपने इस विभेद कारी गुण से विहीन होकर विलीन हो जाएगी तो जब हमने इस स्ष्ष्ठी बहुत इक तत्वों की गर्णा में श्रिष्टी के निर्माण और प्रले के सिधान्त को समझें भी ना ये जाना था कि कैसे श्रिष्टी प्रस्तारित हो रही है और कैसे ये प्नत्व विलीन हो रहे हैं। वहाँ हमने जाना था कि कैसे आकाश से ध्वनी, तंप्रेशित आगे प्रस्तार होती है, विस्तार होती है, फिर वायू, वायू से अगनी, अगनी से जल और जल से प्रतवी आती है, तो रूप, रस, गन्द, सिल भनी, जो हम श्रमण करते हैं, ये इन प्रत्वों से प्राप्ठ होती है, और जब ये अपने सुख्ष्म प्रत्वों में इसी उल्टे क्रम में समेटी जाने लग जाती है, तो पूर्ण रूपेन समाप्थ हो जाती हैं बदला रहे हैं प्रलै के इन प्रकारों में आगे शुक्देगो स्वामी अपाम्रसं मतो तेजा तालियंते अतनीरसा ग्रसते तेजा सोरूपं वायू तद्रहितं तदा लीयते चानिले तेजो वायोकं ग्रसते गुणं सवय विषति खमराजन ततश्च नभसो गुणं शब्दम ग्रसती भूता दिन भस्तम अनुलीयते तैज सश्चेंद्रियान्यंग रैवान वैकारिको गुने महान ग्रसत्य हंकारं गुना सत्वाद यश्यतं ग्रसते अभ्याकृतं राजन गुनान कालेन चोधितं तब अगनी जल से स्वाद ग्रहन करती है जो अपने अधुतिय गुन स्वाद को त्याग कर अगनी में लीन हो जाता है वायू अगनी में नहित रूप को ग्रहन करता है और तब अगनी अपना रूप को कर वायू में लीन हो जाती है आकाश वायू के गुण स्पर्श को पा लेता है और वह वायू आकाश में प्रवेश कर जाती है तब हे राजा तमोगुणी मित्याहेंकार आकाश के गुण ध्वनी को ग्रहन करता है इसके बाद आकाश मित्याहेंकार में विलीन हो जाता है रजो गुड़ी मित्या हैंकार इंद्रियों को ग्रहन करता है और सतो गुड़ी एहंकार देवताओं को विलीन कर लेता है तब संपूर्ण महत तत्व मित्या हैंकार को उसके विविद कार्यों समेथ ग्रहन करता है और यह महत प्रकृती के तीनों गुणों सतो रजो तथा तमों द्वारा जकर लिया जाता है ते राजा परिक्षित के गुण काल द्वारा प्रेरित प्रकृती के मूल अव्यक्त रूप द्वारा अधिक्रहत हो जाते हैं यह अव्यक्त प्रकृती काल के प्रभाव द्वारा उत्पन छे प्रकार के विकारों के अधीन नहीं होती प्रत्युत इसका न तो आधी होता है न अंत ये श्रिष्टी का अव्यक्त शाश्वत अव्ययकारण है कम से कम अपने स्मृति के आधार पर यदि मैं सही से स्मरण करू तो श्रीमत भागवतम में ये विलीन होने का क्रम हम चौती बार श्रमण कर रहे हैं हमने इसकंद दो में श्रमण किया है जहां प्रमाजी ना में इसे श्रमण किया था कैसे कृत्वी अगनी वायू जल आकाश का ये क्रम बढ़ता हुआ मित्या एहंकार इंद्रिय और महत तत्व में विलीन होता जा रहे है विगटन की ये प्रक्रिया समाप्ती की ये प्रक्रिया हमें ये स्मरन कराती है कि जो हमारा प्रतिदिन का ज वार इस थूल तत्वों पर आधारित है इस थूल तत्व ये जो प्रत्वी जल अगनी वायू हम इनकी बात करें जिनसे बना हुआ ये शरीर है ये कितने क्रमबध तरीके से संयोजित है इस रिष्टी के निर्मान और प्रलय के समय आने और जाने का इसलिए अव्यक्त कहा प्रक्रिया है जब भगवत कृपाद त्रिष्टी होती है तो स्रिजन होने लगता है और जब काल की गती में ये सब समेटे जा रहे होते हैं तो इसे हम विनाश प्रलय की प्रक्रिया कह रहे हैं इसलिए आशुक्देगुस्वामी से संबद करें कह रहे है ना यत्रवाचो नममनो नसत्वं तमो रजोवा महदादयों न प्राण बुद्धिंद्रिय देवतावा न सन्निवेश कलुलोक कल्प न स्वप्न जागन न स्वप्न जागरत न चसत्सुषुक्तं न कंजलंभु अनिलोग्णिनर्क नस्वप्न वक्षुन् प्रकृति की अव्यत अवस्था जिसे प्रधान कहते हैं उसमें न वाणी न मन न महतित्यारी सुक्ष्मतत्व और नहीं सतो रजो तथा तमोगुण होते हैं उसमें न तो प्राण वायू, न बुद्धी, न कोई इंद्रिया या देवता रहते हैं, उसमें न तो ग्रहों की स्पष्ट व्याक्या होती हैं, नहीं चेतना की विबिन अवस्ताय सुप्त जागरत अता शुशुप्ती ही होती हैं, उसमें आकाश जल प्रत्वी वायू अग तो जिन साथ तत्वों की अभी हम यहाँ पर व्याक्या श्रमन कर रहे हैं, यह अव्यक्त हो जाते हैं, जब स्रिष्टी समाप्त हो रही है, समाप्त हो चुकी है, भगवान के उदरस्थ में विलीन हो चुकी है, तब इन में से कुछ भी व्यक्त की अवस्ता में ही नहीं है वास्तों में अस्तित्वी ही क्या है मनुश्यगा इसलिए जितना आश्यर है जितनी रुची हमें श्रिष्टी के निर्माण में होने चाहिए उतनी ही अपने मूल अस्तित्वों को समझने के लिए श्रिष्टी के विनाशकम को ही जानना अविश्यग है कहते हैं श्लोग संक्या 22 में यह प्रले प्राकृतिक कहलाती है जिसके अंतरगत परम पुरुष तथा उनकी अव्यक्त भौतिक प्रकृति से संबंदित शक्तियां काल के वेग द्वारा अव्यवस्तित होकर उनकी शक्तियों से विहीन होकर पूरी तरह से लीन हो जाती है तो यह स्थिती प्रले क्या है यह वो स्थिती है जब परम पुरुष और उनकी अव्यक्त भौतिक प्रकृति से संबंदित शक्तियां काल के वेग द्वारा अव्यवस्तित होकर उनके विलीन हो गई है बगवान की यह अव्यक्त भय रंगा शक्ति काल के द्वारा संचालेत होती हुई सभी प्रकार की व्यत अवस्था से परे शक्तियों से रहित प्रतीत होती हुई विलीन हो गई है बतलारे श्लोक संख्या 23 में शुक्देव गोस्वामी प्रले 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 जो शब्दम शवन करते हैं प्रले आएगा तो कुछ नहीं बचेगा वास्तो में कुछ नहीं बचेगा अर्थ है यह जीव की शरीर की गती तो वैसे भी बिना प्रले की भी जीव नश्ट हो रहा है पर इस जीव के शरीर को प्रस्तुत करने वाली सुल और सुक्ष में सबी गतिविदिया संकुचित होकर अव्यक्त रूप में जहां दर्शित ना हो सकें दिख ना सकें वैसी विलीन हो चुकी होती हैं उसे हम प्रले कह रहे हैं आकर तो ऐसी अव्यक्त अवस्था चार प्रकार किये तो एक हमने ब्रह्मा जी के रात्री काल के संदर में सुनी बत आनंभाति तदाश्रयम द्रिश्य व अव्यति रेका भ्याम आद्यांतवस्तोयत एक मात्र पर ब्रह्म ही बुद्धी इंद्रियों तथा इंद्रिय अनुभूती की वस्तुओं के रूप में रकट होता है और वही उनका परमाधार है जिसका भी आदी तथा अनुभूता ह है वह अपर्यापत है क्योंकि वह सीमित इंद्रियों के द्वारा अनुभूत वस्तु है और अपने कारण से अभिन्न है बहुत ही हमें गंभीर चिंतन जैसी पंक्ति लगती है यहां पर लेकिन यह दिविचार करें तो हमारा जो अनुभव है उसको यहां पर शब्दों मे क्या अनुभव है हमारा इस जगत में जिसका भी आदी है राकट है उसका अन्त है और इसलिए भगवान जब इस धराधाम पर मनुझ रूप में आते हैं भगवान लीला तिरोधान भी दिखाते हैं क्योंकि वो जो समस्त प्रकार की शृष्टियों के संचालग है जिन से कोई नियम उद्भूत होते हैं वह इस अनुशाशन को अपने जीवन में भी दर्शित कराते हैं सुक्ष और स्थूल हौतिक रूप परमेश्वर की शक्ती से द्रिश्य बनते हैं पहले दिखते हैं और फिर समाप्त हो जाते हैं और प्रकट हो जाते हैं समाप्तिक आर्थ तो यह है कि भगवान के भीतर ही उपस्तित हैं यह जगत भगवान के भीतर उपस्तित हैं और भगवान इस जगत के भीतर उपस्तित हैं अद्रश्य जो द्रश्य था अब वो अद्रश्य हो गया और ये इतना क्रमबद्ध है कि प्रसार से विलीन होने की ये प्रक्रिया उसी क्रम से होती है जिस प्रकार अभी हमने आकाश से, वायू से, अगनी से, जल से प्रत्वी समझा और इसके लिए जो उपमा जो हम समझ सकें एनालोजी जिसे हम कहेंगे उसके लिए का गया है दीपक उस दीपक के प्रकाश से देखने वाली आँख तथा देख्या जाने वाला द्रश्य रूप मूलत अगली तत्व से अभिन्य है उसी तरह बुद्धी इंद्रियों तथा इंद्रिय अनुभूतियों का परमसत्य से प्रथक कोई अस्तित्व नहीं है यद्य पीवः परमसत्य उनसे सर्वता भिन्य होता है तो कहा जा रहा है जिसे हम दीपक कह रहे हैं वो दीपक के प्रकाश से देखने वाली आँख तथा देखे जाने वाले द्रिश्यरूप मूलतः अगनी तत्व से अभिन है वास्तव में धीपक अपने आप में क्या है जो अगनी तत्व प्रज्वलित है और आंख से जो द्रिश्यमान प्रकाश के अंश से हम जिस अगनी तत्वों को देख पा रहे हैं, वो दोनों अभिन्य है, कितनी सुक्ष में व्याक्या है, सुर्य का प्रकाश समस्त प्रकार की, सुर्य के प्रकाश से हमारे नित्र, जिस अगनी को देख रहे हैं, जो देखा जा रहा है, जो और जिसके द्वारा देखा जा रहा है, वो कितना अभिन्य है, श्लोक संक्या 25 में बुद्धे जागरनम स्वप्न शुशुप्ति इती चोच्यते माया मात्रम इदम राजन नानात्वम रत्य गात्मनी मुद्धी की तीन अवस्थाएं जागरा शुशुप्त सत्ता शुशुप्त कहलाती हैं लेकिन हे राजा इन विबिन अवस्थाओं से शुद्ध जीव के लिए उत्पन नाना प्रकार की अनुपव माया की अत्रिक्ट कुछ भी नहीं इस जगत की समस्त घटनाओं को हम आसानी से समझ सकें इसके लिए आचारे उधारन देते हैं जैसे हम प्रते दिन निद्ध्रा की अवस्था में चले जाते हैं ये जगत उसी प्रकार का है और अब इस जागरत अवस्था को जिसे हम अभी इस जगत की जागरत अवस्था कह रहे हैं और जो हमारी सुप्त अवस्था है जागरत सुप्त और शुशुप्त जागने और सोने की बीच की जो थोड़ी सी तंद्रा वाली अवस्था है तीनों को संबन्दित करते हुए है कह रहे हैं शुक देव को इस्वामी अंततर देखा जाए तो ये नाना प्रकार के जो अनुभव है हमारे सोने में, हमारे जागने में जो प्रति दिन की दिन चर्या में है ये सब माया की अत्रिक पुछ भी नहीं है शुद्ध कृष्ण चेतना भावित जीव इसे अनुभूत कर सकता है चेतना अमई उपस्थिती जीव की स्वाभावी कबस्था है और इसलिए हम देखते हैं कि गुर्श शिश्य परंपरा में आई हुए आचार को इस जगत के बड़े से बड़े भौतिक लुभावने अवसरों में कोई अनुराग नहीं होता उनकी कोई आसकती नहीं होती क्योंकि वो अपनी मूल स्वाभाविक इस्थिती में होते है तो बतला रहे हैं क्यूं ये सारी व्याक्या कर रहे हैं शुकदेव गस्वामी जगत की वृथा उपस्तिती और जगत में उनकी वृथा उपस्तिती दोनों को anya के लिए जितना समय जीवन काल हमें प्राप्थ हुआ है वह अपने संबंद को पुनर्जागरत करके उसे प्राप्थ करने के प्रयास के लिए निमित हुआ है कहते हैं यता जलधरावयोंगी भवंती नभवंती च ब्रह्मनीदम तथा विश्वम अव्यव्युद याप्ययाद जिस तरह आकाश में बादल बनते हैं और तब अपने घटक तत्वों के मिश्रण तथा विले के द्वारा इधर उधर बिखर जाते हैं उसी तरह या भौत एक ब्रह्मांड पर ब्रह्म के भीतर अपने अवियव रूपी तत्वों के मिश्रण तथा विले से बनता और विनश्ट होता है तो आकाश में जो हमें बादल दिख रहे हैं हम उनको देखते हैं कुछ समय तक वर्शा होई फिर वो कहीं हैं द्रिश्य हो उस उधारन से हमें ये श्रिष्टी के प्रले और सजन का विशे शुक्देव गोस्वामी स्पष्ट करा रहे हैं सत्यम्यावयवप्रोक्त सर्ववयविनामिह विनार्थेन प्रतिये रन पतस्येवांगतत्व तंतवह सत्यम्यावयवप्रोक्त सर्ववयविनामिह विनार्थेन प्रतिये रन पतस्येवांगतत्वह हे राजा विदांत सुत्र में ये कहा गया है कि इस ब्रह्म्भान में किसी व्यक्त पदार्थ को निर्मित करने वाला अव्यवी कारण प्रतक सत्य के रूप में उसी तरह देखा जा सकता है जिस तरह वस्त्र को बनाने वाले धागे उनसे बनी हुई वस्तू से अलग देखे जा सकते हैं जब वस्त्र का निर्मान होता है, यह हमने वस्त्र को बुने जाने वाले ताने बाने के रूप में भगवान की स्रिष्टी को समझाता हूं कहा गया था, जैसे हमें जब हम वस्त्र को यू देखें और वस्त्र के एक-एक महीन धागे को, तो हम उसमें वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जिसे कहा जाता है इस अक्षांतर पर अंतर कर सकते हैं कि किस प्रकार वस्त्र का धागा अपने आप में और वस्त्र में दोनों में अपने मूल व्यक्त पदार्थ जिसे कहा गया है, उसके अनुसार उपस्ते थे तो भगवान इस स्रिष्टी में भी है और इस स्रिष्टी भगवान में भी है ये बतलाने के लिए ये उधारन लिया गया है आगे कहते हैं सर्वत आधि अंतवत अवस्तु में सामान्य कारण तथा विशिष्ट कारे के रूप में अनुभव की हुई कोई भी वस्तु भ्रम होनी चाहिए क्योंकि ऐसे कारण तथा कारे एक दूसरे के सापेक्ष होते हैं निसंदेव जिसका भी आदी तथा अंत है वह असत्य है ये सार रूप में सा अगर अन्य विशे हमें आज के सत्र के कटिन भी लगें तो जिसका भी आदी और अंत है वह असत्य है ये सदल सी पंक्ति हमें समझ में आ से इसलिए भगवान के लिए का आगया ना भगवान का कार्य व्यापार के कारण पर आश्रित नहीं होती है आगे इश्लोक संख्या 19 में बतला रहे हैं विकारो ख्याय मानो पी प्रत्यक आत्मान मंतरा ननिरुप्यो अस्तियरु अपी स्याचे चित्सम आत्मवत बहुतिक प्रकृती के एक भी परमानो का अनुभव किया जाने वाला रूपांतर उस परमात्मा के उलेख के बिना कोई परम अर्थ नहीं रखता किसी वस्तू को यथार्थ रूप में विद्यमान होने के लिए उस वस्तू को शुद्ध आत्मा जैसा ही गुणवाला नित्य तथा अव्याय होना चाहिए इसलिए इस जगत को परिवर्तन शील कहा गया है, इस शरीद को परिवर्तन शील कहा गया है, ये श्रिष्टी परिवर्तन शील है क्योंकि भौतिक प्रकृती का एक भी परमाणू जो अनुभव किया जा सकता है, वो रूपांतरित हो रहा है, और परमात्मा क्या है, आत्मा जैसा गुण, जो हम सभी अनुभूत कर सकते हैं, उसका परमस्त्रोत है, नित्य है, अव्याय है, नश्ट नहीं हो रहा है, तो प्रले के प्रकार से पहले हमें ये संदर्व स्पष्ट रहना बहुत आवश्यक है, बहुत एक प्रकृति जिसमें हम सभी रह रहे हैं, व वो भगवान का रूपांतर है, उनकी प्राक बाहर शक्ती का रूपांतर है, और इसलिए वह एक अभिव्यक्ति अनुभूति है, पर परमस्त्य नहीं है, अध्याय पंद्रा जो पुरुष्टम योग भगवत गीता में हम श्रवान करते हैं, तो क्या कहा गया, ये बहुत खाते हैं, परइब जगत, आध्यात्मीक जगत का परवर्टेड रेफलेक्शन, विकृत प्रतिभिम्ब हैं, जो वास्तों में अध्यात्मीक जगत में स्नेह प्रेम गया है, वो इस जगत में स्वार्थ-जन्ये-समंदों के रूप में परिलक्षयत होता है, जो सहयोग, कर प्रुणा अध्यात्मिक जगत की वास्तविक है वो भौतिक जगत में अपने लाब के लिए बनाये गए संबंदों के रूप में फली भूत होती है। निश्चल, निस्वार्थ, दैविये गुणों से युकत कोई भी भाव वो इस भौतिक जगत में सापेक्षिक रूप में आये अपने मूल रूप में वो केवल आध्यात्मिक जगत में उपस्ते थे। क्याते हैं नहीं सत्यस्य नानात्वम अविद्वान यदि मन्यते नानात्वम शिद्र यो यद्वत जोतिशो वात यो इवा। परम सत्य में कोई भौतिक द्वैत नहीं है। अज्यानी व्यक्ति द्वारा अनुभूत द्वैत रित्थ पात्र के भीतर तथा पात्र के बाँर के आकाश के अंतर के समान। अत्वा जल में सूरे के प्रतिबिंब तथा आकाश में सूरे के अंतर के समान अत्वा एक शरीर के भीतर की प्राणवायू तथा दूसरे शरीर की प्राणवायू में जो अंतर है उसके समान है एक सुर्ह इस जगत में इस उधारान को समझने के लिए उसे वास्तरिक माना जाए और हजार घड़े में पानी भर कर रख दिया जाए उसका जो प्रतिविम प्रतिय घड़े में के जल में दिख रहा है वही स्तिती इस जगत में उपस्तित समस्त वस्तूओं की है मूल रूप से जो परमात्मा है वह प्राणी मात्र में अंश रूप में जिसे हम आत्मा तत्वा कह रहे है उपस्तित है विबिन निक्रियाओं को संयोजित करने के लिए आवश्यक संसादन उपलब्द करा रहे है और इन सब संसादनों की उपलब्दता में यदि हम ये समझते है कि हम वो परम सत्ते हैं हम सदा रहने वाले हैं ये जीवन हमें सरवत्र समान रूप से सभी संसादन उपलब्द कराने वाला है तो ये हमारी अलपग्यता है परम सत्ते में कोई भौतिक द्वैत नहीं है यहाँ ये जो पंक्ति हम श्रवन कर रहे हैं पहली पंक्ति ही अपने आप में कोई भी द्वैत नहीं दूसरा कुछ है ही नहीं वास्ता होने और रिक्त पात्र के भीतर और पात्र के बाहर के आकाश के अंतर के समान जल में सूरे के प्रतिबिम्ब और आकाश में सूरे के अंतर के समान एक शरीर के भीतर की प्राणवायू और दूसरे शरीर की प्राणवायू के अंतर के समान अन्य कुछ है ही नहीं वास्ता में, बस जैसे इस आकाश में चमकने वाले सूर्य और घट में, पानी भरे हुए पात्र में दिखने वाले सूर्य में, जो द्वैत हमें दिखाई देता है, वो बिल्कुल वैसा ही है, जैसे छोटे बच्चे को वोर्विलर, छोटी-छोटी कार दे दी जाएं, चलाओ, पर उस चलाने का कोई है तू नहीं है, कोई देश्य नहीं है, कोई अंतगती नहीं है, कुछ समय का मनोरंजन है वो, वास्तवी गाडियों में और उस छोटे से खिलोने गाड़ी में, क्या समानता है, आकार रूप में समान देख सकते हैं, आकार वो उस समान स्वरूप को धारन कर पाएगा, यह दि उसको मापा जाये तो, और नहीं वो उस प्रकार का कारे कर पाएगा, उसी प्रकार की हमारी स्तिती है, इस भौतिक जगत के श्रिष्टी के इन तत्वों से बने इस शरीर के साथ, पर क्योंकि हम सभी भगवान की तब वेवाले शरीर को राप्त करने के लिए, कह रहे हैं, आगे इसी को इस पश्ट करते हैं, श्लोक संक्या इक्तिस में कह रहे हैं, आना प्रकार से करते हैं, इसलिए सोना विविद रूपों में देखा जाता है, इसे तरह भौते किंद्रियों के लिए अगम में भगवान का वर्णन विविद प्रकार के लोगों द्वारा विविद रूपों में सामाने तथा वैदिक रूप में किया जाता है, तो हर मुं के नाग के गले के हाथ के कमर के या विभिन अलंकरन बनाने में या स्वर्ण भस्म के रूप में खाने में या वस्तूओं के व्यापार विनिमय में हम स्वर्ण का प्रेयों किसी भी रूप में कर रहे हूं खंबो दिवारो सिंधासन मंदिर के उपरी कलश को बनाने में किसी भी रूप में हम कर रहे हूं पर जो मूल इतत्व है वो एक ही है और हम विबिन्न कारियों के लिए विबिन्न प्रकार से कर ले भगवान एक ही है भगवत गीता श्रीमत भागवतम भगवद गीता में स्वयम भगवान, श्रीमत भागवतम में भगवान के भक्त, उस परम सत्य को अपनी निष्ठा धिन बनाये रखने के लिए स्वयम भगवान के द्वारा प्रकट होकर या अन्यों के अनुभव के द्वारा उसे व्यक्त किया जा रहा है पर जो भगवान के शुद्ध भक्त नहीं है, भगवान स्वयम कहते हैं, वो मुझे और मेरी शक्तियों को पहले तो अनुभव नहीं कर सकते, अनुभव करके यदि जीवन में लक्षित भी है तो उसका उप्योग नहीं कर सकते श्लोक संकिया 32 में कहते हैं, यथा घनोर्क प्रभवोर्क दर्शितो यथा घनोर्क प्रभवोर्क दर्शितो यरकाश भूतस्यचचक्षुशस्तमा एवं त्वहं ब्रम्म गुणत दक्षितो ब्रम्हान शंकर अस्यात्मन आत्म बंधना यदेपी बादल सूरे की उपज है और सूरे द्वारा द्रिश्य भी होता है तो भी यह देखने वाली आँख के लिए जो सूरे का ही दूसरा अंच है अंधेरा उत्पन नगर देता है इसी तरह परब्रम्ह की विशेश उपज मित्या एंकार जो परब्रम्ह द्वारा ही द्रिश्य बनाई जाती है आत्मा को परब्रम्ह का साक्षात्कार करने से रोकता है यदेपी आत्मा भी परब्रम्ह का ही अंच है कितनी सुंदर उपमा है ये सूरे है ये हम सूरे को यहाँ परम सकते माने सूरे के द्वारा अवशोशित जल से बादल बने है सूरे की प्रकाश के एक अंश के रूप में मनुश्य की आँख है जो आँखे इस द्रश्य को सूरे को देख पाएं उसके बीच में जो अवरोध है ये सूरे बादलों से ढखा है तो आँखे सूरे का दर्शन नहीं करें आँखों को प्राप्त होने वाला प्रकाश सूरे से उद्भूत स्त्रोत है आखों को सूरे का दर्शन कराने में जो अवरोध बादल है वो भी सूरे सुथ पन्सोत है तो अब हम इसे आत्यात्मिक प्रिष्टी से कैसे समझें कहा जा रहा है एक परब्रम है और एक परब्रम का अंश आत्मा है जो हम सभी के शरीर में विद्यमान है यदि हम जीवित है तो परब्रम और उसका अंश आत्मा और परब्रम से ही उपजा यहां मिथ्या एंकार बादल वो आवरन ये आत्मा परब्रह्म के साथ एकात्म उसका साक्षात्कार नहीं कर पारी है क्योंकि बीच में मित्यायनकार है तो ये उपमा है जो यहाँ पर शुक्देगो स्वामी समझाना जा रहे हैं कहते हैं श्लोक संख्या 33 में जब सूरे से उत्पन बादल तितर वितर हो जाता है तो आख सूरे के वास्त्मिक स्वरूप को देख सकती है इसी तरह जब आत्मा दिव्य विज्ञान के विशे में पूछ ताच करके मित्यायनकार के अपने भौतिक आवरण को नश्ट कर देता है तो वो अपनी मूल आध्यात्मिक जागरुकता को फिर से राप्त कर लेता है तो सूरे से उत्पन बादल तितर वितर हो जाता है भगवान से ही उत्भूत मित्या हैंकार जो हमारे जीवन से समाप्त हो जाता है तब और वो तितर वितर होता कैसा है जैसे वायू का वेग है वैसे ही ज्यान का प्रवा है कितनी सुन्दर उपमा है वायू का वेग है उसी प्रकार ज्यान का प्रवा है जो इस मित्या हैंकार को नश्ट कर देता है ये भौतिक आवरण समाप्त हो जाता है इसलिव अपनी मूल आध्यात में एक जागरुपता को प्राप्त वर पाता है तो जो आध्यात में एक रूप से जागरित नहीं होते वे कभी इश्वर को, कभी स्वयम के और इश्वर के संबंद को नहीं जान पाते सिश्टी के विले होने पर, विलीन होने पर वो अव्यत तवस्था में नश्टो हो चुके हैं वापस जो शरीर धारन करेंगे, वो फिर पुर्ण किसी और इस्तिती के संयोजन से प्राप्त सुभाव को उपलब्द कराएगा कहते हैं श्लोक संक्या 34 में कमंगस अप्लवम हिदाजा परिक्षित जब आत्मा को बांधने वाला माया मय मित्या एहंकार को विवेक शक्ती की तलवार से काट दिया जाता है और मनुष्य परमात्मा अच्युद का नुभव प्राप्त कर लेता है तो वह भौतिक जगत का आत्यंतिक या परम प्रले कहलाता है तो यहां पर हमने प्रले के इस प्रकार को जाना जहां जीव पुनह अब कभी इस भौतिक स्रिश्टी के संबंध में बंधने वाला नहीं है परम प्रले की ये अवस्था कही कही है यहां पर हाई, नैमितिक, प्राक्रतिक और आत्यंतिक की बात की जा रही है हम लोग आगे के अध्यायों में भी यहां से प्रले की कोटियों के प्रकार के बारे में उलेक आरंब हुआ है अभी आगे मारकंडे रिशी की कथा में हम इसके बारे में और श्रमन करेंगे जहां जीव अब कभी पुनव भौतिक श्रिष्टी के प्रलय और स्रिजन के व्यवहार से परे पहुँच चुका है आत्यन्तिक प्रलय कहलाता है इश्लोक संख्या 35 में कहते हैं नित्यरासर्व भूतानाम ब्रह्मादीनाम परमतप उत्पत्ति प्रलय योए के सुक्ष्मज्यासंप्रचक्षते ये शत्रूओं के दमन करता प्रकृती की सुक्ष्मकार्य प्रणाली के ज्याताओं ने गोशित किया है कि उत्पत्ति तथा प्रलय की ये प्रक्रियाएं निरंतर चलती रहती हैं जिनसे ब्रह्मा इत्यादी सारे प्राणी निरंतर प्रभावित होते रहते हैं सारी भौतिक पस्त्व में रुपांतर होते हैं और वे काल के प्रभल प्रभावाद्वारा तेजी से शीन की जाती हैं भौतिक वस्तुओं द्वारा प्रदर्शित अपने अस्तित्व की विभिन अवस्थाएं उनकी उत्पत्ति तथा प्रलय के शाश्वत कारण हैं तो जो कुछ भी नश्ट हो रहा है और पुना स्रिजन हो रहा है ये विभिन प्रदर्शित अवस्थाएं काल के प्रभल प्रभावाद्वारा रुपांतरित होती रहती हैं तो इसे हम प्रलय और स्रिजन कहते रहते हैं इश्लोक संख्या 37 में देखा जाए तो यही अर्थ है प्रलय और स्रिजन का बनना और बिगरना और यह संचालित हो रहा है काल की विभिन गतिविधियों में क्योंकि सीमित समय अवधी दी गई है काल के द्वारा तो बहुत एक वस्तुएं रूपांतरित हो रहे हैं इश्लोक संख्या 37 में कह रहे हैं अनादियंत वतानेन काले निश्वर मुर्तिना अवस्थानेव द्रिश्यंते वियती जोति शामिव भगवान के निर्विशेश प्रतिनिधी स्वरूप आदिहीन तथा अंतहीन काल द्वारा उत्पन जगत की ये वस्ताएं उसी तरह द्रिश्य नहीं हैं जिस तरह आकाश में नक्षत्रों की स्थिती में होने वाले अत्यंत सुक्ष्म परिवर्तनों को नहीं देखा जा सकता प्रतिनेरी हम आकाश को देख भी रहे हैं खगोल शास्त्र अपने आप में पुरा एक विज्ञान है आकाश में निरंतर गती शिलता है सुर्य सडैव गती कर रहे हैं पर हमारी आखों से सुर्य की सामान गती को कोई अनुबूत नहीं कर सकता जैसे यहां आचादे उन्हें उधारन दी और बहुती व्यभारिक उधारन है हमारे नाखून, हमारे बाल ये बढ़ रहे हैं पर हम इनकी इस गती को देख नहीं पाते हैं हाँ, एक निश्चे समय के बश्यार हमें उन्हें व्रद्धी दिखने लगती है उसी प्रकार भगवान का जो शक्ति श्वरूत काल तत्व है वो सुक्ष्म और प्रवल है जो भौतिक श्रिष्टी का दोहन करने के लिए यहां रहना चाहते हैं उनको वो नश्ट कर देता है और जो भगवत तत्व को प्रस्तारित करना चाहता है उनका वो सहायक बन जाता है इसलिए कहा गया है जब हम भगवान को समय देते हैं तो वो काल का प्रस्तार हो जाता है हमारे जीवन में तब भी समय अव्य रूप से उतना ही उपस्तित रहता है और जो अपना समय इस जगत की रुभिन प्रकार की क्रियाओं में लगाने लग जाते हैं जो उनको इंद्रियों को तुष्ट कर सके उनके लिए समय कब व्यतीत हो जाता है उन्हें पता भी नहीं चाहता है इस लोग संक्यार्टिस में कह रहे है नित्यो नैमितिको चैव तथा प्राकृतिको लय आत्यांतिक चकतित कालस्य गति इद्रिशी इस प्रकार काल की प्रगति को चार प्रकार के प्रलै के रूप में वर्नित किया जाता है ये हैं स्थाई, नैमितिक, प्राकृतिक तथा आत्यांतिक क्या उलेख है एता कुरू एता कुरूश्रेष्ट जगत विधातू नारायनस्या के लसत्व धामन लीला कतास्ते कतिता समासत कार्च्वे नाजोप्य विधातु मीश्व एकुरूश्रेष्ट मैंने तुम्हे भगवान नारायन के लीलाओं की ये संक्थाएं संक्षेप में बतला दी भगवान इस जगत के श्रिष्टा हैं और सारे जीवों के अनंत आगार हैं यहां तक कि ब्रह्मा भी उन कताओं को पूरी तरह बतलाने में अक्षम हैं क्यों कहत सिर्व भगवान बतला सकते हैं इसलिए इसकंद एक जब आरंब होता है तब वहाँ पर व्यास देव को भगवान का साहितिक अबतार कहा गया है और शुकदेव गुस्वामी व्यास देव के उत्र हैं और वहां से इन कताओं को श्रमन कर रहे हैं इसलोक संक्या 40 में उल्ले कित क्या गया है संसार सिंधो मति दोस्तर मुत्ति तीशो नान्य फ्लवो भगवत पुरुशो तमस्य लीला कथारस निशेवन मंतरेन उन्शो भवेद विद्विद दुख वारित अस्य असंके संतापों की अगनी से पीरित अथा दोल्लग्य संसार सागर को पार करने के एक भगवान की लीलाओं की कथाओं के दिव्य आस्वादन के प्रती भगवान की कथा के दिव्य आस्वादन के द्वारा जीवन में भगवान की कथा के दिव्य आस्वादन के द्वारा जीवन में भगवान की कथा के दिव्य आस्वादन के द्वारा जीवन में भगवान की क आश्वस्ति योग्य नहीं है वो हमें अंततह भगवत प्राप्ति करा ही देगा इसकी कोई आश्वस्ति नहीं है कोई ग्यारंटी नहीं है तो जिसे भव जुवर कहा गया है वो भगवान के नाम की और लीला की आश्षदी से दूर किया जा सकता है आगे यहाँ पर बतला रहे हैं श्लोक संख्या 41 में बहुत दिन बीते सारे पुराणों की यह आवश्यक सन्यता अच्चुद नारायन रिशी ने नारत से कही थी जिनोंने फिर इसे कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास से कही सवे मयम महाराज भगवान बाद रायन इमाम भागवत इंप्रीत सन्यताम वेद सम्यताम हे महाराज परिक्षित महापरु श्रील व्यास देव ने मुझे उसी शास्तर श्रीमत भागवत की सिक्षा दी जो महतों में चारो वेदों के ही तुल्ले है शुक्देश गोस्वामी यहापने पिता के पती कृतग्यता व्यक्त कर रहे है कि वो जो आवश्यक सभी प्रकार के ज्ञान के सार के रूप में जो श्रीमत भागवतम की सिक्षा है जो चारो वेदों के तुल्ले है हे कुरुश्रेष्ट हमारे समक्ष आसीन यही सूत को स्वामी नैमी शारण के विराट यग्गे में एकत्र रिश्यों से इस भागवत का प्रवचन करेंगे ऐसा वे तब करेंगे जब शौनक आदी सभा के सदस्य उनसे प्रश्ण करेंगे इस प्रकार श्रीमत भागवतम के द्वादश इसकंद के अंतरगत प्रमांड के प्रले की चार कोटिया नामक चतुत अध्याय के शिला भक्ति वेदान्त स्वामी प्रवपाद के विनीत सेव को द्वारा रचित कात पर पोर्ण हो रहे हैं तो सूत गोस्वामी जहां ये श्रीमत भागवतम इसकंद एक में आरब हुई थी वहाम ने श्रमन किया था कि कैसे शानकादे रिश्यों की सवामें सूत गोस्वामी ये बाचन कर रहे हैं क्योंकि वो प्रामारिक श्रोता हैं इसलिए वो प्रामारिक वक्ता बन सके संकेत प्राप्त हो रहा है जैसे RELAY RACE में BATTEN PAS किया जाता है तो उन्हें ये संकेत प्राप्त हो रहा है कि अब आपको इस कथा को आगे पचारित करते है अध्याई यहाँ पर समाप्त हो रहा है और अध्याई पांच बहुती छोटा अध्याई है वास्तों में बहुत ही कम प्रिष्ट का अध्याय है, हम लोग उसे भी श्रमन करने का साथ में प्रयास कर लेते हैं मात्र 10 से 15 श्लोकों के बीच में महराज परिक्षित को शुकदेव गोस्वामी का अन्तिमुपदेश तो जहां अध्याय पांच आरब हो रहा है, कहा गया है महराज परिक्षित को शुकदेव गोस्वामी का अन्तिमुपदेश श्लोकों के इस क्रम में क्योंकि शुकदेव गोस्वामी ये परभर्म विश्यक संक्षिप्त, ये ग्यान पहले भी हमने श्रमन किया है महराज परिक्षित को तक्षक से दंच का जो श्राप मिला है वह किस प्रकार? एक माध्यम है पुना भगवान के धाम में प्रवेश करने का शुकदेव गोस्वामी उस ज्ञान के लिए परिक्षित करने है कहते हैं शुकदेव गोस्वामी यहाँ पर शुकवाच अत्रानूवर्ण्यतेग भीक्ष्रम विश्वात्मा भगवान हरी यस्य प्रसाद जो ब्रह्मा रुद्र क्रोध समुद्बव शुकदेव गोस्वामी ने का इस श्रीमद भागवत की विभिन कताओं में भगवान हरी का विस्तार से वर्णन हुआ है जिनके प्रसन होने पर ब्रह्माजी उत्पन होते हैं और जिनके क्रोध से रुद्र का जन्म होता है तो ये बिल्कुल आरंब में हमने शुष्टी के निर्माण में इसकंद तीन में यदि मुझे संभवता सही से याद है तो हमने श्रवन किया था विस्तित सारांस क्योंकि अब श्रिमत भागवतम वास्तों बहिए यहाँ बिल्कुल अंतिमिसकंद के अंतिम अध्यायों में प्रवेश कर रहा है तो शुग्देगोस्वामी के कथन का सार है इस ज्यान को राप्त करने और कराने वाले ब्रह्मा जी जो हमें सर्वोच प्रतीत होते हैं उनके जीवन का एकमात रुद्देश भी भगवत धाम वापस जाना है बद्ध जीव को भगवान के समर्पन के लिए आवश्यक मालग दर्शन प्रदान करके तो कहते हैं शुक्देगो स्वामी प्रह्मा जी तक सोचो कि उन्हें भी वापस ये शरीर त्याग कर भगवत धाम वापस जाना है तुम तु राजन मरिशेती पशु बुद्धिम इमाम जही नजात प्राग भूतो द्य तेहवत्वम ननंक्षयशी ये राजा तुम ये सोचने की पाश्वीक प्रवृत्ति की मैं मरने जा रहा हूँ त्याग दो तुम शरीर से सर्वता भिन्न हो क्योंकि तुमने जन्म नहीं लिया है भूत काल में ऐसा समय नहीं था जब तुम नहीं थे और तुम विनश्ट होने वाले भी नहीं हो और इसलिए हम इस्वरन करें इसकंद एक के अंतिम अध्याय में अध्याय उन्निस में जिसे यहां उद्रत किया गया है तात्परे में राजा परिक्षित ने कहा था ये ब्रामणों तुम मुझे पूर्ण शर्नादत के रूप में स्विकार करो और भगवान की प्रतिनली सुरूप माता गंगा मुझे उसी रूप में स्विकार करें क्योंकि मैंने पहले ही भगवान के चरन कमलो को अपने होदे में रख लिया है तो तक्षक या कोई भी चादू भरी वस्तू आकर मुझे काट ले उससे पहले मेरी एकमात रिक्षा ये है कि भगवान के कारे कलापों के बारे में मैं श्रवन कर सकूँ तो वैसे भी महराज परिशित के मन में कोई पाश्विक भए नहीं है कि तो शुक्देव गोस्वामी कहीं किसी कोने में कोई चिंता व्याक्त नहो इसलिए इस करी भाषा का प्रकर शब्दों का प्रेयोक करते है जैसे भगवद गीता में अर्जुन के लिए बोला है भगवान ने अर्जुन को वास्तों में नहीं कोई आविशकता है भगवद गीता कि हमें सदैय विस्मरण रखना चाहिए बगवद गीता हम सब के लिए बोली गई है अरजुन के माध्यम से यहां परिश्यत महराज के माध्यम से ये मृत्यू का पाश्रिविक भै अपने जीवन से निकाल दो यदि हुदेस थलपर भगवान के श्री चरण उपस्तेत है यदि चिंतन भगवान के कारियों में लीलाओं में नाम गुड़ों में व्यवहार में लगा हुआ है तो इस चिंता रूपी मृत्यू के भै की कोई जीवन में जगा नहीं होने चाहिए तुम अपने पुत्रों तथा पौत्रों के रूप में फिर से जन्म नहीं लोगे जिस तरह बीज से अंकुर जन्म लेता है और पुरा नया बीज बनता है प्रत्यू तुम भौतिक शरीर तथा उसके साज सामान से सर्वता भिन्न हो जिस तरह अगनी अपने इंधन से भिन्न होती है हमें लगता है कि हमने लकडी घी ये समसजित किया तो अगनी प्रजूलित हुई पर यदि हम श्रष्टी के तत्यों के बारे में देखें तो अगनी पहले से उपस्तित है केवल अनुकूल परिस्थितियों में वो स्वयम को प्रस्तुत कर रही है अगनी पहले से उपस्तित है लकडी में यदि अगनी नहीं है लकडी और घी में यदि अपने अपने स्तर पर व्यक्त होने वाली अगनी कानशोदा दो फिर दोनों के संयोजन से उत्पन्न होने वाली इस क्रिया में उपस्थित अगनी पहले से द्रिश्यमान होनी चाहिए तो पुत्र पौत्र के रूप में जन्म पुनर्जन्म के इस चक्र में तुम नहीं पड़ोगे कहते हैं कि वास्तविक आत्मा उस शरीर से प्रथक है जिसे वह देखता है और वह अजन्मा तथा अमर है मैं अमुक व्यक्ती हूँ इस पहचान से परें ये जो मैं तत्व है ये आत्म तत्व के साथ संबद्ध कर देने पर जीव को अपने वास्तविक परिचे का बोद रहता है प्रकट कर रहे हैं कि महाराज परिक्षित के मन में कहीं किंचित मात्र भी यदि कोई व्याप्त हो जो की है नहीं पर उनके इस अभय की अवस्था को प्राप्त करने के लिए हम सभी के लिए उदाराने कहते हैं जब घड़ा तूर जाता है तो घड़े के भीतर का आकाश पहले की तरह आकाश बना रहता है उसी तरह जब स्थूल तथा सुक्ष मशरीन मरते हैं तो उनके भीतर का जीवपना आध्यात्मिक स्वरूप धारन कर लेता है आत्मा के भौतिक शरीर गुण तथा कर्म भौतिक मन द्वारा ही उत्पन्न किये जाते हैं मन स्वयम भगवान की माया शक्ती से उत्पन्न होता है और इस तरह आत्मा भौतिक अस्तित्व धारन करता है यहां अलग अध्याय पर आज के सत्र में हमने पूरवर्ति अध्याय में ही इस उत्पन्न होने के आत्मास के इस विभिन स्वरूप के गुणों को धारन करने वाले विवार के बारे में श्रुवन किया है तो आगे स्नेहा धिष्ठान वर्ति अग्नी सैयोगो यावत इयते तावद दीपस्य दीपत्वं एवं देह कृतो भव रजसत्वतम वृत्या जायते अत्विनश्यती दीपक अपने इंधन पात्र बत्ती तथा अग्नी के सम्मेल से ही कारे करता है इसी तरह भौतिक जीवन शरीर के साथ आत्मा की पहचान पर आधारित होने से उत्पन होता है और रजो तमो तथा सतो गुरों के कारियों से विनश्ट होता है जो शरीर के अव्यवी तत्व है तो ये भौतिक जीवन शरीर के साथ आत्मा की पहचान पर आधारित है शरीर के साथ आत्मा की पहचान पर और प्रकृति के इन विभिन सत रज तम मित्य आहेंकार से यह सब जो अव्यव तत्व हैं उनसे बन और बिगड़ गा है न तत्रात्मा स्वयम जोतिय अव्यक्त अव्यक्त योपर आकाश इवचाधारो द्रुवो नंतो पमम तत शरीर के भीतर का आत्मा स्वयम प्रकाशित है और द्रिश्य स्थूल तता द्रिश्य सुक्ष्म शरीरों से प्रथक है यह परिवर्तन शील शरीरों का इस्तिराधार बना रहता है जिस तरह आकाश भौतिक रूपांतर की अपरिवर्तन शील प्रिष्ठ भूमी है इसलिए आत्मा अनंत और भौतिक तुलना के परे हैं अब तक के समस्त आत्मा से संबंधित विशलेशनों में यदि हम किन चित भी ध्यान पूर्वक्ष्रमन करते हैं तो ये शरीर और आत्मा अलग हैं हम शरीर नहीं आत्मा हैं आत्मा परिवर्तन शील है शरीर परिवर्तन शील है भौतिक प्रक्रती के गुणों के संसर्ग में रहकर जीव जो इस शरीर से कर्म कर रहा है उससे प्राप्त स्वभाव से संचित गुण और कर्म के उपादान को आत्मा अगले शरीर में लेकर प्रवेश करती है और इस प्रकार ये क्रम बना रहता है पर आत्मा अपने आप में अपरिवर्टन शील है इस लोग संख्या नौ में उलेक कर रहे हैं एवाम आत्मान नमात्मस्थाम आत्मने वाम्रिशप्रभो बुद्धयानुमांगर्भिन्या वासुदेवानुचिंतया ये राजा भगवान वासुदेव का निरंतर ध्यान करते हुए तथा शुद्ध एवं तारकिक बुद्धी का प्रयोग करते हुए अपनी आत्मा पर साफधानी से विचार करो कि ये भौतिक शरीर के भीतर किस तरह स्तेद है तो ये जो आत्म प्रग्य चेतना की बुद्ध अवस्था है जिसमें हम सभी स्परन कर सकें सदैव चिंतन कर सकें सदैव अनुभव कर सकें कि हम इस शरीर से भिन्न है और जैसे युद्ध में जाते हुए कमांडर के द्वारा सैनिकों को बहुत ही वीरोचित संभाशन के द जाता है वैसे ही यहां पर शुकदेव गोस्वामी महाराज परिक्षित को उनके जीवन की बिल्कुल अंतिम अवस्था में तक्षक तुम्हें काटने आएगा भरवीत होने की आवशक्ता नहीं क्योंकि तुम ये शरीर नहीं आत्मा हो ये सारा ज्यान जो तुमने शरीर से सुना है और साधा है उससे तुम अपने वास्तरिक संबंद भी दे और प्रयोजन को समझ पायो तो कहरे श्लोक संक्या दस में चोदित विप्रवाकेन नत्वाम्प धक्षती तक्षक मृत्य वो नोप धक्ष्यन्ती मृत्यो ना मृत्यो मिश्वरा ब्रामण के शाप से भेजा हुआ तक्षक सर्प तुम्हारी असली आत्मा को जला नहीं सकेगा मृत्यों के दूद तुम जैसे आत्मा के स्वामी को कभी नहीं चला पाएंगे क्योंकि तुमने भगवत धाम जाने के मार्ग कि सारे खत्रों को पहले से ही जीत रखा है कौन नहीं जा सकता भगवत धाम जिसके जीवन में भोगा सकती है जिसके जीवन में शरीर के प्रति अत्यदिक अनुराग है जो भगवत तत्व के बारे में अभी श्रवण नहीं किया पटन नहीं किया चिंतन नहीं किया व्यवहार में सेवा भाव नहीं लेकिया जिसके भगव लोग, मद, मो, मत्सर, मित्या, हैंकार ये सब तो तुमने पहले ही नश्टे कर दिया तुम तो उपस्तित हुए अपने आपको शर्णागत करके ये कहते हुए कि आप सब अब मेरे भुगवद धाम जाने के द्वार्ग को अनावृत करें तो शुक्देगोस्वामी कहा रहे हैं कि ये संत सभाव राजा आप तुम रित्यों के पहुँच से पहले भी दूर थे हैं इसी भागवतम में आपने अजामिल का श्रवन किया है शुद्ध क्रश्न भक्त के रूप में भगवध अजाने के लिए आप पत्पर हैं आप वधाई के प्राप्त हैं पात्र हैं कहते हैं इस लोग संक्या 11 और 12 में अहम ब्रह्मा परमधामां ब्रह्मा अहम परमपदम एवं समेक्षे चात्मानम आत्मन याधाय निश्कले दशंतम तक्षकंपादे लेली हानम विशानने नद्रक्ष्यसी शरीरम च विश्वं च प्रतगात्मन तुम मन में यह विचार लाओ कि मैं परब्रम परमधाम से अभिन्नू और परम गंतव्य परब्रम मुझसे अभिन्न है इस तरह अपने को परमात्मा को सौपते हुए जो सभी बहुती कुपाधियों से मुक्त है तुम तक्षक सर्ब को जब अपने विश्व से पूर्ण दातों से तुम्हारे पास पहुँचकर तुम्हारे पैर में काटेगा तो देखोगे तक नहीं नहीं तुम अपने मरते हुए शरीर को या अपने चारो और के जगत को देखोगे क्योंकि तुम अपने को उनसे पृथक अनुभाव कर चुके होगे श्रिमत भगवत गीता में जब हो मृत्यू के सैयारी के लिए अभ्यास की बात भगवत गीता अध्याय आठ श्लोक संख्या पात से पंदर तक श्रुमन करते हैं तब यदि जिन श्रोताओं को रुची हो वास्तों में इन दो श्लोकों का ये अनुवाद अपने संख रख लें प्रति दिन कम से कम 16 माला वैसे तो श्रोताओं को पठन कहा है पर यदि संभव हो तो नियमित एक घंटे का श्रोवन हमें अवश्य करना चाहिए जिनके पास पठन की उपलब्दता नहीं है उन्हें नियमित एक घंटे का श्रोवन कम से कम अवश्य करना चाहिए और उसी प्रयास में ये एक घंटे का सत्र निर्धारित किया गया था इस नियमित श्रमण में दो बिंदू जो हम सद्याव इस्मरण रख सके हम हमें चिंतन करना चाहिए इस पंक्ती का कि अपने मरते समय हम इस शरीर को या इस आसपास के जगत को देखने तक का विचार ना करें क्योंकि हम उनसे प्रथक अनुभव कर चुके हों जहां हम इस जगत की सभी भौतिक उपाधियों से मुक्तों संबंदों से मुक्तों और केवल भगवान के स्मरण से युक्तों इस प्रकार से अध्यायां समापत हो रहा है शुब्देव गुस्वामी अन्ति मिश्लोक में कह रहे हैं महाराज परिक्षित को एतत्ते कतितमतात यतात्मा प्रिष्टवान रिप हरे विश्वात्मन हश्चेश्टाम किम्भू यश्रोतो मिक्ष्यसी हे प्रियराजा परिक्षित मैंने तुम से ब्रह्मांड के परमात्मा भगवान हरी की लीलाएं वे सारी कथाएं कह दी जिने प्रारंभ में तुमने पूछा था अब तुम और क्या सुनना चाहते हो इस प्रकार श्रीमत भागवतम के 12 इसकंद की अंतरगत महराज परिक्षित को शुक्देव गोस्वामी का अंते मुबदेश नामक पांचवे अध्याय के श्रीलब बक्ति वेदान्त स्वामी प्रभुपाद के विनी तसेव को द्वारा रचित तातपर पूर्ण हुए इस अध्याय में जो कुछ भी महराज परिक्षित पूस्ते चले गएं क्योंकि अब साथवा दिन आ गया है जहां इस धराधाम से ये शरील रूपी जीवनकाल समापत होने वाला है शुक्देव गोस्वामी कहते हैं अपने जीवन में किसी प्रकार का भय कोई शेश एक्षा तो हो जाओ, तुमें इसमें अब कहीं कुछ समरन करने की पातरिक ताविशकता नहीं है केवल इन कथाओं को इनके सार को भगवान की उपस्तिती को अनुभव करो और तुमें शरीर से और इस जगत से स्वेम को पित्ता कानुभव करोगे तो ये अध्याय यहाँ पर समाप क्रम को कि कैसे महाराज परेशित पुराणों के सार भगवान की उत्ता मिश्लों की अम्रित मैं लीलाएं ये भागवत सुनकर अभय का दिव्यपत प्राप करते हम सबके जीवन के उद्देशे में भी वास्तव में सार तत्व यह है अभय इस जगत में खाने सोने के लिए हम कर रहे हों ऐसा लग सकता है कि हम अपने पुरुशार्थ का प्रेयोग कर रहे हैं अपनी रक्षा करने के लिए अपनी इंद्रियों को तुष्ट करने के लिए पर वास्तविक जो अभय हमें प्राप्त होता है अभय चरणारविंद बक्ति विदानता स्वामी श्रीले प्र अगले सत्र में हम सभी अध्यायच्छे महाराज परिक्षित का निधन इसकता को श्रमन करेंगे आज के लिए सत्र को यहीं पर समात करते हैं श्रिला प्रहपाद कीजाए श्रिला गुरुदेव कीजाए अनंत कोटी वैश्न विंद कीजाए श्रीमत भागवता महापुरान कीजे हरी कृष्णा